हेलो वीवर्स वेलकेम टू माई यूट्यूब चैनल इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी दिपावली से पहले घर में आप कौन कौन सी वस्तुए लाएं जिससे मा लक्ष्मी की किरपा आपको प्राप्थ हो तंतर शास्त द्वारा ऐसी वस्तोह का जिक्र किया गया है जिने यदि दिपावली आने से पहले घर में लाया जाये तो ये वस्तुए धन अमंतरित करती हैं ये वस्तु फूर्ण रूप से शास्त्रिय महत्व को दर्शाती है इसके साथ ही ये केवल मा लक्ष्मी का आशिरव पाने का ही साधन है तो चलिए जाल लेते हैं कौन को सी हैं वो वस्तुएं जिने आप घर में लाकर मालक्षमी की किरपा प्राप्त कर सकते हैं हत्ता जोडी तिपावली आने से पहले किसी भी मंगलवार या शनिवार के दिन घर में हत्ता जोडी लाए ये एक खास प्रकार की जड़ी बूटी होती है जो धन अमत्रित करने में सायक है इसे लाकर लालवस्त में लपेट कर अपनी तिजोरी में रखे या किसी भी ऐसे स्थ यंत्र लेने जाएंगे तो आपको कई प्रकार के श्री यंत्र मिलेंगे किन्तु दिपावली के लिए आपको खास प्रकार का श्री यंत्र लाना होगा इस यंत्र पर मालक्ष्मी के साथ 33 देवी देवता का चित्र होना चाहिए इसे दिपावली से कुछ दिन पहले ले मौति शंक शंक कई प्रकार के होते हैं एवं प्रतेक शंक से एक खास प्रकार का लाब हासिल होता है मौति शंक धन एवं समर्द्धी का प्रतीक मारा जाता है इसे दिपावली से पहले ही घर पर ले आए पूजिन के बाद इसे स्थाफित करें लक्ष्मी कोड़ी यदि मा लक्ष्मी की किर्पा पाना चाहते हैं तो ये लक्ष्मी कोड़ी के बिना संब्भ नहीं है पुराणी कथाओ में लक्षमी कोडियों का जिक्र मिलता है धन की देवी जिसे भी ये कोडिया दे देती थी वो जीवन भर के लिए धर्मान बन जाता था दिपावली से पहले आप घर में लक्षमी कोडिया लाएं और इसे उस थान पर स्तापित करें जहां धन रखते हो गोमती चकर गोमती चकर को सास्तरों के अनुसार शुब माना गया है ये लक्षमी प्राप्ति के लिए अनुकूल माने गए है इन्हें भगवान किष्ण का आशिरवाद भी माना गया है क्योंकि इन्हें सुदर्शन चक्र की भाती मारा जाता है दिपावली पर आप 11 गोवनती चक्र लाकर पीले वस्तर में बाध कर तिजोरी में रखे आकडे की जड़ इसकी जड़ लक्षमी प्राप्ति के लिए उप्योग में लाए जाती है इसे दिपावली से पहले किसी भी शुकरवार को घर में लाकर अपनी धन तिजोरी में स्तापित करें एक आक्षी नारियन ऐसा नारियन जिसका एक नयल हो तंत्र प्योग में इसका बेहदी महतव है इसे घर में लाना शुब होता है दक्षिनावर्ती संग एक ऐसा विशेश शंक है जो मा लक्ष्मी से जुड़ा है इस परकार का शंक आसानी से मिलता भी नहीं अगर आपको मिले तो इसे तुरंत घर ले आए इसमें दूद और गंगा जल भर कर पूरे घर में छिड़काव करें ये कारे शुकरवार को करना अधिक फलदाई होता है लगुनारियल मा लक्ष्मी की प्रियवस्तू है यदि आप इसे घर ले आए तो धन की देवी जरूर कृप्या बरसाएंगी लगुनारियल को लालवस्त्र में बांध कर अपने घर में ऐसी जिगे पर रखे जहा कोई आ कमल गट्टे की मला असानी से उपलब्द हो जाएगी कर्या के दिमालक्ष्मी के मंत्र का जब करें धन की देवी अवर्श ही किरपा करेंगी स्टो वाइट को अब करने के लिए अगहर में किन फेस्तuk को लाएं अगर आपको अच्छी लगी हैं तो इस वीडियो को लाइक कीजिए अपने दोस्तों के साथ अपने प्रेयर जनों के साथ इस वीडियो को शेयर कीजिए इसके साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलेगा ठैंक्स पूर वाचिंग मैं वीडियो